Hello everyone and welcome back to Gaming Side. तो गाइस जैसा कि आप सब लोगों को पता चल चुका है कि Farming Simulator 23 जो है वो अनाउंस कर दिया जायंट सॉफ्टवेयर वालों ने, और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि क्या-क्या न्यू कुछ जो है वो हमें देखने को मिल रहा है Farming Simulator 23 में। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि farming Farming Simulator 23 जो है वो ना सिर्फ अनाउंस की है बल्कि इसकी रिलीज़ डेट भी जो है वो बता दी गई है। 23 मई 2023 को ये गेम जो है वो रिलीज़ होने वाली है, which is a very good time. और फिर सिर्फ और सिर्फ 3 महीने रह गए हैं इस वीडियो को बनाते हुए। सो ये मतलब कि बहुत ही कमाल की चीज़ है कि पूरे का पूरा एकदम से, मतलब मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि गेम जो है वो पहले, अ, अनाउंस होगा, फिर उसकी वो 1-2 मंथ बाद रिलीज़ डेट, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ गेम करा ही नहीं। उन्होंने सिर्फ और सिर्फ गेम अनाउंस की और साथ ही साथ रिलीज़ डेट भी बता दी। सो गाइज जो सबसे बड़ा फीचर मैं जिसको मानूंगा गेम का वो है एक से ज़्यादा maps. तो इस गेम में 2 maps हमें देखने को मिलेंगे, एक अमेरिकन स्टाइल मैप है जबकि दूसरा मैप जो है वो European स्टाइल है। सो ये मतलब कि एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की जो है वो फीचर है इसमें, क्योंकि गाइज़ अभी तक जितने भी हमारे पास जो है वो, अ, mobile Farming Simulator games थी उनमें जो है वो, अ, एक ही हमें मैप जो है वो देखने को मिलता था। सो अभी मेरे को नाम जो है वो जहन में नहीं आ रहा, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि, अ, एडिटिंग करते हुए, बल्कि आ गई याद, Amberstone जो है वो अमेरिकन मैप होगा, उसका नाम जो है वो Amberstone होगा, जो अमेरिकन मैप इस गेम में होगा Farming Simulator 23 Android iOS वाली में। सो अमेरिकन मैप का नाम Amberstone होगा, जबकि जो European मैप है उसका नाम होगा Neubrunn। सो ये दो maps के नाम हैं और ऑब्वियसली Neubrunn जो है वो आपने देखी होगी Farming Simulator 22, तो उनसे जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड होंगे। और गाइज़ अगर हम बात करें दो maps के बाद जो सबसे बड़ा फीचर है तो मुझे वो लग रहा है कि वो प्रोडक्शन चेन्स हैं, जो कि Farming Simulator 22 में एक बहुत बड़ा फीचर है और बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ जो है वो इससे, अ, इवॉल्व होती हैं। सो गाइज़ ये सारे हमें एक चीज़ को देखना पड़ेगा कि ये वो फीचर हैं जो हमें अप फ्रंट पे गेम में जो है वो मिल रहे हैं। सो अभी जब आपको पता ही है कि बाद में गेम की अपडेट्स भी आती हैं, तो जो अगर प्रोडक्शन चेंज इसमें ऐड कर दी गई है सो ऑब्वियसली न्यू अपडेट्स में हो सकता है हमें मज़ीद प्रोडक्शन चेंज भी जो है वो देखने को मिले। सो गाइज़ अगर हम नेक्स्ट बात करें तो क्रॉप्स की बात करते हैं, तो गाइज़ इसमें इस बार 14 crops यानी कि 14 crops होंगी, जिसमें olives और grapes और sorghum भी होंगी। यस, मैंने पिछली वीडियो में बताया था olives और grapes का, लेकिन sorghum भी जो है वो इस गेम में एडिड है। इसके अलावा अगर हम गाइज़, आ, बात करें तो इसमें 2 न्यू activities ऐड कर दी हैं, जिसमें plowing और weeding है। Plowing Farming Simulator mobile में आज तक हमें देखने को नहीं मिली थी, लेकिन अब हमें जो है वो plowing का ऑप्शन मिलेगा। सो इसका मतलब यह है कि हम, हमें जो है वो जो एक फील्ड का स्टेट होता है कि उसको एक थोड़े टाइम के बाद plowing चाहिए होती है, वरना आपका यील्ड कम होता है। सो मुझे लगता है कि ये चीज़ अब हमें mobile Farming Simulator में भी इम्प्लीमेंट होती हुई नज़र आ रही है। इसके बाद गाइज weeding ऐड कर दी है। वीड अगर आपकी क्रॉप में होंगी तो आपका यील्ड कम होगा, तो आपको अब वीड्स जो है वो जड़ी बूटियाँ जो उगाती हैं फसल के साथ वो भी ख़त्म करने को मिलनी पड़ेगी। सो गाइस इसके अलावा अगर हम एनिमल्स की बात करें तो chickens न्यू जो है वो ऐड कर दिए गए हैं इस गेम में। तो इससे पहले किसी भी गेम में जो है वो chickens नहीं थे, तो ये पहली mobile Farming Simulator गेम है जिसमें हमारे पास जो है वो chickens, अ, जो है वो देखने को मिलते हैं। इसके अलावा गाइज हम एक और छोटे से फीचर की बात करें जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है, वो है collectibles. Collectibles बेसिकली मोबाइल पे तो ऐसा कोई सीन नहीं था, लेकिन पीसी के ऊपर maps में छोटी-छोटी कुछ चीज़ें होती हैं जिनको आपने ढूंढना होता है, वो पूरे मैप के ऊपर बिखरे पड़े होते हैं। सो ये भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है और देखना ये होगा कि जब गेम आती है तो हम कितनी जल्दी इन collectibles को जो है वो कलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइज forestry एक बहुत बड़ा फीचर है जो कि इस बार ऐड कर दिया है जायंट सॉफ्टवेयर वालों ने, और बहुत ज़्यादा लोगों ने, अ, Farming Simulator 20 के दफ़ा जो है वो कंप्लेन की थी कि इसमें forestry होनी चाहिए, लेकिन जायंट सॉफ्टवेयर वालों ने नहीं ऐड की थी। सो इस बार गाइज forestry जो है वो हमें दोनों maps के ऊपर देखने को मिलेगी, अमेरिकन मैप के ऊपर भी और European मैप के ऊपर भी। तो हम लॉग्स जो है वो उनको काट सकते हैं, एआई हेल्पर जो है वो, अ, हमें pallets वगैरह और ये सारी लोडिंग वगैरह में भी जो है वो हेल्प कर सकता है। तो forestry गाइज एक मतलब कि इसमें बहुत बड़ा फीचर है। और इसके अलावा गाइज जो, अ, आ, मैंने अभी आपसे मेंशन किया कि इसमें जो है वो फ्रंट लोडर्स हमें देखने को जो है वो मिलेंगे जो कि Farming Simulator 20 में थे ही नहीं। सो जो pallets वगैरह हैं इसमें अब फ्रंट लोडर्स देखने की बात होगी कि हम ड्राइव करेंगे या एआई ड्राइव करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जायंट सॉफ्टवेयर वालों ने क्लैरिफिकेशन नहीं दी है। सो मेरे ख्याल से तो ये शायद एआई ऑपरेटेड होंगे, या अगर हम ड्राइव करें तो ये बहुत ही ज़बरदस्त बात होगी। सो ये सारी चीज़ें जो है वो हमारे पास हैं। तो अगर हम ब्रांड्स की बात करें तो मेन ब्रांड्स इसमें Case IH होगा, CLAAS होगा, DEUTZ-FAHR, Fendt, John Deere, KRONE, Massey Ferguson, New Holland, Valtra, ये सारे ब्रांड्स इस गेम में जो है वो गाइस मेन ब्रांड्स होंगे। और बाकी तो आपको पता ही है कि डिफरेंट ब्रांड्स होते हैं, कोई, आ, 20-30 ब्रांड जो है वो टोटल मिक्स होके जो है वो बन जाते हैं। सो 20, अ, जो है वो सक्सेसर है ये बेसिकली गेम Farming Simulator 20 की, तो इसमें ऑब्वियसली उससे ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स भी होंगी। और गाइज अगर हम इन स्क्रीनशॉट्स को देखें तो मैं टू बी ऑनेस्ट गेस नहीं कर सकता कि ये स्क्रीनशॉट Farming Simulator 22 का है या Farming Simulator mobile वाली गेम का है। तो ग्राफिक्स भी मेरे ख्याल से डेफिनेटली हमें इम्प्रूव्ड देखने को मिलने वाले हैं। सो गाइज अब अगर हम बात करें तो क्या ये गेम ऑप्टिमाइज्ड हुई होगी या नहीं, तो गाइज जो Farming Simulator 19 थी वो इतनी ज़्यादा ऑप्टिमाइज नहीं थी, जबकि Farming Simulator PC 22 जो थी वो उसके मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज थी। तो इसके मतलब अभी हम कुछ नहीं कह सकते कि मुझे जो गुड, अ, फीलिंग आ रही है वो ये है कि ये Farming Simulator 20 से शायद ज़्यादा ही ऑप्टिमाइज्ड हो, बट एनीवेज ये उस वक्त की बात है जब हमारे हाथों में गेम्स आएगी। सो गाइज इस गेम के मुतल्लिक अब ऑब्वियसली जायंट सॉफ्टवेयर वालों ने अनाउंस कर दिया है, तो इसके मुतल्लिक जो है वो मैं मज़ीद जितनी भी इंफॉर्मेशन जो है वो कलेक्ट करने की कोशिश करूँगा। सो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो it's a good opportunity for you, आप चैनल को सब्सक्राइब करें और गाइज वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो का एम 400 लाइक्स है, सो आई होप कि इतने लाइक्स जो है वो अब मिल ही जाएंगे, क्योंकि यही तो वो न्यूज़ थी जिसका हम सब लोग जो है वो वेट कर रहे थे, तो इसके बाद जो है वो कुछ रह नहीं जाता। सो आप बताएं आपको कैसी लगी ये न्यूज़, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। Bye bye.